नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
गोड्डा से भाजपा सांसद निशिकांत दुबे का कहना है कि हेमंत सोरेन की जगह चंपई सोरेन के आने से भी कोई बदलाव नहीं दिखेगा, क्योंकि सिस्टम वही है। चंपई सरकार की ताला-चाबी हेमंत सोरेन के पास ही है। सोरेन परिवार ने मधु कोड़ा पर विश्वास नहीं किया था, जबकि वह गुरुजी के ही मार्गदर्शन में सरकार चला रहे थे। संभव है कि कुछ दिनों बाद सोरेन परिवार फिर मुख्यमंत्री बनना चाहेगा। हालांकि चंपई सोरेन अपने दम पर नेता है, जबकि हेमंत सोरेन अनुकंपा के नेता है। उन्होंने कहा कि झारखंड में पिछले चार साल में जो सरकार चली, मैंने इससे ज्यादा भ्रष्ट गवर्नमेंट नहीं देखी। कभी भी इस तरह से खुलेआम सिंडिकेट करप्शन नहीं दिखा। प्राय अधिकारी जो जिले में पोस्टेड है, उन्हें एक पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में काम किया। सरकार में ट्रांसपेरेंसी कहीं नहीं दिखाई दी। इस करप्शन के कारण हेमंत सोरेन को जेल जाना ही था। सीता सोरेन से होती है बातचीत, लोबिन के साथ कभी टच में नहीं रहा। उन्होंने कहा कि यह भी आरोप लगते रहते हैं कि सीता सोरेन और लोबिन हेम्ब्रम को झामुमो से अलग करने की कोशिश करता रहता हूं, इसमें कोई सच्चाई नहीं है। सीता सोरेन के पति स्वर्गीय दुर्गा सोरेन मेरे अच्छे दोस्त थे। 2009 में अगर भाजपा के साथ गठबंधन नहीं टूटता और दुर्गा सोरेन गोड्डा से हमारे विरुद्ध नहीं लड़ते तो शायद मैं संसद नहीं बनता। इस कारण उनके साथ मेरा पारिवारिक संबंध है। सीता सोरेन से मेरी बातचीत होती रहती है, बसंत सोरेन से भी बातचीत होती है। वहीं लेबिन हेम्ब्रम के साथ कभी टच में नहीं रहा। वे झारखंड के आंदोलनकारी हैं।
बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।